नीमकाथाना में एक दुखद हादसे में तीन पुलिसकर्मियों की मौत हो गई। हादसा आज दोपहर साढ़े बारह बजे हुआ, जब एक ओवरलोड ट्रेलर रोड़ी से भरा हुआ पुलिस की गाड़ी पर पलट गया। हादसे के बाद पुलिस की गाड़ी पूरी तरीके से चकनाचूर हो गई। हादसे के समय पाटन थाने के तैनात हेड कांस्टेबल शीशराम, कॉन्स्टेबल महिपाल और भंवरलाल सरकारी गाड़ी से वापस लौट रहे थे। हादसे में कॉन्स्टेबल महिपाल और भंवरलाल की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि हेड कांस्टेबल शीशराम गंभीर रूप से घायल हो गए। हेड कांस्टेबल शीशराम को घायल अवस्था में भर्ती करवाया गया, जिसने अस्पताल में इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से सड़क पर पापड़ की तरह पुलिस की जीप चिपकी हुई है। मौके पर मदद के लिए आम जनता भी मौके पर पहुंची। पुलिस की गाड़ी पर ओवरलोड ट्रेलर पलटने से यह हादसा बताया जा रहा है। सूचना पर पाटन थाना पुलिस के उच्च अधिकारी भी मौके पर पहुंचे हैं। डीएसपी अनुज दाल ने बताया कि हनुमान जयंती पर हनुमान मंदिरों में बड़े आयोजन हो रहे थे। रामपुरा गांव में भी मंदिर में धार्मिक आयोजन था, वहां भीड़ थी तो पुलिस गश्त कर लौट रही थी। डीएसपी ने बताया ट्रेलर रोडी से भरा हुआ था और ओवरलोड था। ट्रेलर पाटन से हरियाणा की ओर जा रहा था। गाड़ी गाड़ी में घुमाव पर ट्रेलर अनियंत्रित होकर पुलिस की गाड़ी पर पलट गया और करीब 30 फीट तक घसीटता हुआ ले गया।